सो गाइस, आज के वीडियो में हम बात करेंगे, अगर आपके पास android मोबाइल है और आप किसी एप्लीकेशन को इंस्टॉल करने का ट्राई करते हैं अपने मोबाइल के अंदर, तो आपको ये एरर देखने को मिलता है unsafe app blocked. ये कुछ इस तरह से आपके सामने आ जाता है, आपकी एप्लीकेशन इंस्टॉल नहीं हो पाती है। डाउनलोड तो आपने कहीं से भी किसी भी ब्राउज़र से कर ली होगी, किसी भी वेबसाइट से उस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लिया होगा, बट इंस्टॉल करते टाइम आपको दिखाता है unsafe app blocked. और यहाँ पर गोट इट करते हैं, इंस्टॉल करने का ट्राई करते हैं तो ऐप नॉट इंस्टॉल आ जाता है। तो इसका सॉल्यूशन क्या है वो मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ ये जो प्रॉब्लम आती क्यों है, आपका जो ऐप है वो इंस्टॉल क्यों नहीं हो पाता। सबसे पहले तो आप जो है थर्ड पार्टी एप्लीकेशन को किसी ब्राउज़र से इंस्टॉल कर लेते हैं या फिर किसी थर्ड पार्टी एप्लीकेशन जो होती हैं, ब्राउज़र ऐप होती हैं, जो प्ले स्टोर होता है, स्टोर होता है, जहाँ से ऐप स्टोर होता है थर्ड पार्टी, वहाँ से करते हैं तो आपको ये प्रॉब्लम देखने को मिलती है। अगर आप फिर भी अपनी एप्लीकेशन को इंस्टॉल करना चाहते हैं तो आपको क्या करना है, सबसे पहले आपके मोबाइल में आपको देखने को मिलेगा प्ले स्टोर। प्ले स्टोर पर आपको आ जाना है। ऊपर आपको प्रोफाइल देखने को मिल रही है, इस पर क्लिक कर लीजिएगा। देन उसके बाद यहाँ पर आपको ऑप्शन देखने को मिलता है प्ले प्रोटेक्ट का। प्ले प्रोटेक्ट को यहाँ पर सिलेक्ट करना है। अब यहाँ से कुछ इस तरह से इंटरफेस आएगा आपके सामने। अब यहाँ पर ऊपर की तरफ सेटिंग का निशान है, इस पर क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको ऑप्शन देखने को मिलता है scan app with play protect. मतलब जब भी आप एप्लीकेशन को इंस्टॉल करने का ट्राई करेंगे, वो प्ले प्रोटेक्शन जो आपके प्ले स्टोर की होती है वो ऑन होती है और वो उसको स्कैन करने लग जाती है। अगर उसको लगता है कि ये जो एप्लीकेशन है वो थर्ड पार्टी एप्लीकेशन है, प्ले स्टोर पर नहीं है, तो आपको वो दिखाता है इस तरह से और आपकी जो एप्लीकेशन है वो इंस्टॉल नहीं हो पाती है। या फिर कोई जो है प्रॉब्लम होती है उस एप्लीकेशन के अंदर तो भी प्ले प्रोटेक्शन उसको इंस्टॉल नहीं होने देती आपके मोबाइल में। तो आपको करना क्या है, इसको यहाँ से बंद करना है, टर्न ऑफ कर देना है। देख सकते हैं दोनों सेटिंग्स ऑफ हो चुकी हैं। अब आप जाकर अपनी एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर सकते हैं, वो इंस्टॉल हो जाएगी। जब आपकी एप्लीकेशन इंस्टॉल हो जाए फिर आप प्ले प्रोटेक्ट में आए और यहाँ पर इसको ऑन कर दें। बस सिंपल सा काम आपको करना होगा, प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएगी। सो गाइस, बस आज के वीडियो में इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye, take care, love you all.